Hello friend, welcome to Vajirao Reddy Institute. Today analysis के आज के अंक में हम 2 दिसंबर 2023 के प्रमुख समाचारों को देखते हैं। आज के प्रमुख समाचार जो है कहीं ना कहीं देखें तो इसमें आज का पूरा न्यूज जो है वह इजराइल हमास एक पुनः हो गया है वो, और जो है कॉप 28 का सम्मेलन हो रहा था उसको लेकर है। तो इजराइल हमास पे जैसे मैंने बताया है कि शनिवार रविवार को बताएंगे, तो वो कल हम उसको आपको डिटेल में बताएंगे। आज जो है हम उसको जो है कॉप 28 के दो प्रमुख मुद्दों पर चर्चा करते हैं। जैसे एक पहला मुद्दा है कि कॉप 28 सम्मेलन और भारत की जलवायु कूटनीति, क्योंकि देखिए ये है तो वैश्विक एक जलवायु परिवर्तन का सम्मेलन, लेकिन जो भी वैश्विक सम्मेलन और उस तरह की चीज़ें होती हैं ना, उसमें देशों की अपनी अपनी इंटरेस्ट, एक सामूहिक या पब्लिक जनरल पब्लिक गुड की बात तो कह किया जाता है, लेकिन कहीं ना कहीं अपने हितों को हर देश प्राथमिकता देता रहा है, ऐसा सभी देश करते हैं। तो ऐसे में कहीं ना कहीं भारत को जो अपनी उसकी जलवायु कूटनीति है, क्या सभी के साथ न्याय लेकिन समानता का व्यवहार, समानता का व्यवहार कैसे, प्रति व्यक्ति समानता और ऐतिहासिक समानता की बात भारत करता है, ठीक है। उस आधार को वो भारत को अपने आप को यहाँ भी बनाए रखने की बात है। और जैसा कि प्रधानमंत्री देखेंगे उन सम्मेलन में जब वो शामिल हुए हैं तो उनकी बातों में भी वो बात झलक के आती है कि वो कहते हैं कि हम प्रतिबद्धता बताते हैं, वो सारी चीज़ें कहते हैं, लेकिन किसी भी नए प्रतिबद्धता के लिए भारत तैयार होने के लिए तैयार नहीं है, खासतौर से कोयले की कमी, कटौती और इस तरह की चीज़ों को लेकर। हालांकि इसको लेकर संभावना है कि कोयला को जो है, कोयले की कटौती पर पूरे जो है जीवाश्म ईंधन को लेकर कोयले की कटौती पर जो है बल देने का बल है, क्यों है अभी इसको समझने की कोशिश करते हैं। दूसरा एक मुद्दा है कॉप 28 शिखर सम्मेलन में हानि और क्षति निधि, लॉस एंड डैमेज फंड का जो है एक गठन किया गया है। उसमें जो है एक्चुअल में इस फंड की बात जो कहा जाए, मैं कॉप पे बहुत ज़्यादा पढ़ाने का इच्छुक नहीं रहता हूं, क्योंकि जब तक पूरा हो न जाए तब तक उसका, जैसे पिछली बार कॉप 27 शर्म का बहुत मिस्र में था, बहुत हाईलाइट, बहुत सारी चीज़ें, ढेर सारा हम लोगों ने पहाड़ खोदा और निकली क्या थी एक चूहिया, वो चूहिया यही थी हानि और क्षति निधि, यही एक काम भर की चीज़ उसमें निकली हुई थी। और उसमें भी अब जाके फंडिंग की और कैसे की बात आई, यानी साल भर बाद ये बात आई थी कि इसमें अब फंडिंग की बात की जाती है, ठीक है। तो उसी के लिए जैसे कहते हैं ना कि लोग क्या कहते हैं और क्या कहते हैं, इसके लिए कूटनीतिक स्थिति होती है। इसीलिए कह रहे हैं ना कि भारत की जलवायु कूटनीति के लिए जरूरी है कि वो अपने हितों को न छोड़े, क्योंकि दुनिया जब नहीं छोड़ रही है तो ऐसे में हमें भी अपने हितों को ध्यान में रखने की ज़रूरत है। आइए इन्हीं जो कॉप 28 शिखर सम्मेलन जो हो रहा है दुबई में, इसी को, इसी से जुड़े दोनों टॉपिक में से पहला टॉपिक लेते हैं कि कॉप 28 शिखर सम्मेलन में भारत की जलवायु कूटनीति। मुद्दा क्या है, क्योंकि अभी शिखर सम्मेलन में भारत के प्रधानमंत्री गए हैं, भारत जी ट्वेंटी का अभी तक अध्यक्ष ही रहा है और उसकी ही अध्यक्षता में जी ट्वेंटी में जो है जो घोषणा आई थी उसमें कई सारे जलवायु परिवर्तन को लेकर पैक्ट हुए थे, ग्रीन क्लाइमेट पैक्ट हुआ था, उसमें बहुत सारी चीज़ें हुई थी। और वर्तमान में जो है कहीं ना कहीं भारत जो है ग्लोबल साउथ की आवाज़ बन के अपनी बात मुखरता से उठाता रहा है। ऐसे में निश्चित रूप से जो भारत का यहाँ पे कूटनीतिक वो होगा वो केवल भारत के ही लिए नहीं, भारत के हितों के लिए तो होगा ही होगा, लेकिन वो अन्य विकासशील, उसके तरह अन्य विकासशील यानी ग्लोबल साउथ के हितों का भी वो प्रतिनिधित्व भारत को यहाँ पे आवाज़ बनने की यहाँ पे भी चीज़ें की जाती है। ऐसे ये मुद्दा है। भारत का इस सम्मेलन में मत क्या है, अगर इसको देखें तो भारत जलवायु परिवर्तन के समस्या को समझता है, उसके लिए वो जलवायु न्याय की बात करता है कि समान लेकिन प्रेफरेंशियल व्यवहार होना चाहिए कि हर किस, हर किसी को जलवायु परिवर्तन के बारे में करना है, लेकिन सबका कंट्रीब्यूशन अलग-अलग होना चाहिए। उसमें प्रति व्यक्ति जो है उत्सर्जन और ऐतिहासिक रूप से उत्सर्जन वाली बात भारत करता है और विकासशील देशों की जो ज़रूरतों को ध्यान में रखते हुए उसमें विशेष तौर से जो है विकासशील देशों को विशेष छूट देने की बात करता है भारत। उसी चीज़ को बन, बनाए रखे हुए है। साथ ही में किसी नए प्रतिबद्धता को लेकर भारत ने जो दिखाया है कि वो अपना इच्छुक नहीं है। प्रधानमंत्री ने साफ भी कहा कि अब किसी नए प्रतिबद्धता की तरफ भारत नहीं जाना चाहता है, खास तौर से कोयला के किसी तरह से कोयला कटौती को लेकर, क्योंकि भारत के ऊर्जा मिश्रण में अभी भी 70% बिजली जो आती है जो है उसमें कोयला आधारित है। ऐसे में जहां भारत को तेजी से विकास करना है, अपने देश को, अपने देश के लोगों को जो है विकास के लाभ देना है, एक विकसित देश की तरफ महत्वाकांक्षी 2047 का लक्ष्य ले रखा है, ऐसे में भारत उसको नहीं छोड़ सकता। तो आइए देखते हैं इसको क्या कहना चाहते हैं प्रधानमंत्री या इसमें क्या मामला है। देखिए, दुबई के कॉप 28 सम्मेलन में भारत ने अपनी जलवायु कूटनीति के स्थायी सिद्धांत, क्या सिद्धांत हैं? समानता और न्याय। समानता ये कहती है कि कॉमन बट प्रेफरेंशियल, सबके समान व्यवहार है लेकिन प्रेफरेंशियल होना चाहिए। यानी जैसे देखो कि आ, हाथी और हिरन या शेर और हिरन दोनों के साथ समान व्यवहार नहीं किया जा सकता है क्योंकि दोनों की स्थिति अलग-अलग है। उसी तरह से ग्लोबल नॉर्थ और ग्लोबल साउथ के देशों का जलवायु परिवर्तन को लेकर ऐतिहासिक रूप से भूमिका अलग है, उनकी आर्थिक स्थिति अलग है, उनके देश में रहने वाली जनसंख्या की स्थिति लोगों की अलग है। इसी तरह से भारत इसकी बात करता है और क्लाइमेट जस्टिस की बात करता है कि कहीं ना कहीं जो जलवायु परिवर्तन के लिए दोषी मतलब उसके लिए जिम्मेदार देश हैं वह हैं विकसित देश, और उसके लिए जो जिसका नुकसान उठाना पड़ रहा है वह उठाना पड़ रहा है विकासशील देशों को। इसलिए जो बल होना चाहिए, समान व्यवहार होना चाहिए, लेकिन दूसरा ये होना चाहिए कि जो विकसित देशों की जो ऐतिहासिक जिम्मेदारी है उसको उससे नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता है। ठीक है, इसको रेखांकित करते हुए अपने ग्लोबल वार्मिंग समन प्रतिबद्धताओं की पुष्टि की है। ठीक है, वैश्विक तापमान वृद्धि को रोकने के लिए नई प्रतिबद्धताओं से बचते हुए, कोई नई प्रतिबद्धता भारत ने बचते हुए प्रधानमंत्री ने कॉप 28 में अपने संबोधन में भारत में 2028 में होने वाले वार्षिक शिखर सम्मेलन के तैंतीसवें संस्करण की मेजबानी करने की पेशकश कर दी। भारत ने कहा कि 2028 में जो तैंतीसवां कॉप 33 होगा उसकी भारत मेजबानी करना चाह रहा है, लेकिन किसी भी तरह की नई प्रतिबद्धता से बचा। और क्या कहते हैं प्रधानमंत्री जी कि वो कहते हैं कि प्रधानमंत्री जी ने कहा कि भारत, देखिए भारत का इस सम्मेलन में मत, उसके लिए प्रधानमंत्री कह रहे हैं कि विकसित देशों को 2050 से पहले ही कार्बन स्पेस खाली कर देना चाहिए, यानी कि अपना जो ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन है, जो कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जन, जो ग्रीन हाउस गैस जैसे उत्सर्जन है, वह नेट जीरो 2050 के पहले ही विकसित देशों का हो जाना चाहिए, ताकि कुछ जो विंडो बचे वो उसका फायदा विकासशील देशों को थोड़ा ज़्यादा समय तक उसका इस्तेमाल करने में किया जा सकता है, क्योंकि विकसित देश चाह रहे हैं कि सभी पूरे दुनिया में जो अभी 2070 तक नेट जीरो का लक्ष्य है उसको जैसे है भारत जैसे देशों और उसका, उसको वो चाह रहे हैं कि जल्दी से और कम से कम कर लिया जाए। लेकिन प्रधानमंत्री ने साफ कहा कि विकसित देशों को 2050 से पहले इसको अपना नेट जीरो कर लेना चाहिए, लेकिन विकासशील देश, ताकि विकासशील देश अपना जो है वो अपनी जरूरतों के लिए थोड़ा सा उनको स्पेस मिल जाए। साथ ही में दुनिया के देशों को भारत की ग्रीन क्रेडिट पहल है उसके बारे में शामिल होने के लिए जो उन्होंने बताया कि जैसे हमारे यहाँ कृषि क्षेत्र आदि में जो ग्रीन क्रेडिट पहल है, इसमें दुनिया के अन्य देशों को शामिल होने की बात की कि ये कमर्शियल नहीं है, इसमें आप जो है ये गैर व्यावसायिक प्रयास है, इसमें आप शामिल हो सकते हैं और कहीं ना कहीं इसके जरिए जो है वह विकासशील देशों में जो है सहयोग हो सकता है। और भारत ने बताया कि जो उसका उत्सर्जन इंटेंसिटी, उत्सर्जन तीव्रता के लिए जो लक्ष्य था पेरिस एग्रीमेंट के तहत, उससे 11 साल पहले ही भारत ने उस लक्ष्य को हासिल कर लिया है और जो अपना नेशनल डिटर्मिनेंट गोल है, एनडीसी है, उसको हासिल करने की भी राह पर तेजी से भारत चल रहा है। ऐसे में प्रधानमंत्री ने देश की नवीकरण ऊर्जा की प्रतिबद्धताओं को भी दोहराया और साथ ही में, यानी अब यहाँ देखिएगा कैसे डिप्लोमेसी रोल है कि प्रतिबद्धता दोहराया है कि भारत जो है अपनी नवीकरण ऊर्जा जो 2030 तक अभी जी ट्वेंटी में किया है कि तीन गुना करेगा, उससे करेगा। साथ ही देश की अर्थव्यवस्था में कोयले की महत्वपूर्ण भूमिका के बारे में भी स्पष्टतया बता दिया है कि वो भी भारत की जो कोयला की ज़रूरतें हैं उसमें वो साफ-साफ ज़रूरत है। क्यों ऐसा भारत में कोयला भारत के ऊर्जा मिश्रण का एक महत्वपूर्ण हिस्सा क्यों है? क्योंकि देखिए यहाँ के बहुत सारे लोगों को लग रहा था कि कहीं ऐसा ना हो कि दबाव बना के भारत को जो है इस पे अपने यहाँ कोयला कटौती पर दबाव बनाया जा सके, क्योंकि अभी कुछ दिन पहले जैसे मैंने पढ़ाया था चौदह नवंबर को अमेरिका और जो है यूएसए, अमेरिका और चीन जो दोनों के संबंध गड़बड़ थे, लेकिन चौदह नवंबर को दोनों ने जलवायु को लेकर जो है एक समझौता किया है। तो ऐसे में कहीं ऐसा ना हो कि इस समझौते की के आड़ में, इस समझौते के उसके चक्कर में जो है दोनों में सहमति हो जाए, क्योंकि वो देखा जाए तो अड़तीस परसेंट जो है उत्सर्जन के लिए जिम्मेदार हैं, ऐसा करके वह भारत पे दबाव बना दें कि अपने कोयले की कटौती किया जाए। हालांकि उसमें भी चीन तैयार नहीं हुआ है, लेकिन फिर भी ये संभावना बनती बनती जा रही थी कहीं ऐसे दो प्रमुख देश जो है तैयार हो जाए तो भारत पे भी दबाव न बने इसको अपनाने की। तो भारत ने साफ कह दिया कि हम और कोई प्रतिबद्धता नहीं लेंगे, जो हैं हम उस दिशा में चल रहे हैं। विदेश सचिव ने हमारे कहा कि कोयला भारत के ऊर्जा मिश्रण का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है और रहेगा, क्योंकि देखिए भारत की ऊर्जा टोकरी में नवीकरणीय ऊर्जा की हिस्सेदारी बढ़ रही है, लेकिन अभी भी कोयला देश की ऊर्जा जरूरत का सत्तर प्रतिशत से अधिक ऊर्जा जरूरतें प्रदान करता है। और दुनिया के जो और देश हैं, जो विकसित देश हैं, वो चालाकी से जीवाश्म ऊर्जा उत्सर्जन की कटौती की बात नहीं कर रहे हैं, वो कोयला की कटौती की बात कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि अमेरिका, यूरोपीय देशों के पास पर्याप्त रूप से गैस भंडार था, तो उन्होंने अपनी ऊर्जा को कोयला की जगह गैस पे शिफ्ट कर दिया। और भारत और अन्य विकासशील देशों के पास वो गैस भंडार नहीं है। ऐसे में भारत और विकासशील दौर, खासतौर से भारत अपने महत्वपूर्ण ऊर्जा आवश्यकताओं को, क्योंकि कोविड नाइन्टीन के बाद जिस तरह से देश बढ़ रहा है और उस तरह उसके कारण जो है कहीं ना कहीं अर्थव्यवस्था तेजी से बढ़ती है, तो उसके लिए जलवायु जो है, सॉरी, उसके लिए ऊर्जा की मांग, बिजली की मांग भी तेजी से बढ़ती है। ऐसे में कहीं ना कहीं जो बिजली की मांग बढ़ेगी तो उसका, उसको पूरी करने के लिए कोयला पे निर्भरता हमारी बनी रहेगी। ऐसे में भारत उन यूरोपीय और अमेरिकी देशों के तरह नहीं, की तरह ये नहीं कह सकता कि हम कोयला की कटौती करके जो है ग्रीन हाउस जो है गैस पे जाएंगे, क्योंकि गैस भी तो एक तरह से ग्रीन हाउस गैस ही है और वो केवल शॉर्ट टर्म मेजर है। इसीलिए भारत कहता है कि अगर आपको देखना है तो पूरे संदर्भ में देखो कि कहीं ना कहीं जो ये ऊर्जा है इसका कहीं ना कहीं जो है जो विकासशील देश हैं उसके लोगों की गरीबी, उनकी विकास और उनकी आर्थिक जरूरतों को भी इसमें समाहित करना पड़ेगा और कोयले पर माइक्रो लेवल पे देखना पड़ेगा, क्योंकि आप सिर्फ कोयले को देख के ग्लोबल ग्रीन हाउस गैस की स्थिति को उसका मुकाबला नहीं कर सकते हैं। ठीक है, क्योंकि ये बात बन रही है क्योंकि विकासशील देश, अब विकसित देश अपने यहाँ कोयला पे शिफ्ट हो गए हैं और कोयला से गैस पे शिफ्ट हो गए हैं, तो उनके पर यहाँ भी दबाव बनने की उम्मीद है कि कोयले के उपयोग को खम, खत्म करना निश्चित रूप से विवादास्पद मुद्दा होगा, क्योंकि दो साल पहले ग्लासगो में भी इसी तरह की बात आई थी कि ज़्यादातर जो विकसित अर्थव्यवस्थाएँ थी उन्होंने जो है कोयला की कटौती की बात की थी, लेकिन चीन और भारत के दबाव में कोयला की जगह जो है अंतिम जब पार्ट आया था तो कोयला की, कोयले की चरणबद्ध समाप्ति की जगह जो है जीवाश्म ईंधन की चरणबद्ध कमी की बात की गई थी। और जीवाश्म ईंधन में तो गैस, पेट्रोलियम सारी चीज़ें आती है। तो वही बात है कि वहाँ पे तो जो चीन है, भारत है और सारे देश हैं, यहाँ पे हो गया था। यहाँ पे डर क्यों है? क्योंकि कहीं ना कहीं अभी अगर आगे का रास्ता देखेंगे तो कहीं ना कहीं जो इस शिखर सम्मेलन में है, इसमें जो है जो अमेरिका और चीन के बीच में जलवायु संबंधों को लेकर जो हालिया गर्माहट आई है, इसको नजरअंदाज नहीं किया जा सकता है, क्योंकि ऐसा करने से कहीं ना कहीं अब भारत पे दबाव, देखिए अगर आप उत्सर्जक के रूप में देखिए, वर्तमान उत्सर्जक के रूप में देखिए तो चीन नंबर एक पे है, अमेरिका दूसरे नंबर पे है, और एक संघ के रूप में जो है यूरोपीय यूनियन है, लेकिन अगर देश के रूप में देखा तो भारत जो है तीसरा उत्सर्जक है। ऐसे में अब दबाव जो है इन दोनों के बीच अगर कोई इस तरह की इन दोनों में सहमति बन जाती कि हाँ चलो कोयले के लिए चरणबद्ध कटौती का कोई लक्ष्य रखा जाए, तो कहीं ना कहीं ये भारत के हितों को प्रभावित करना है। तो यहाँ पे भारत ने, भारत को अपनी कूटनीतिक ध्यान रखना होगा कि इससे सावधान रहना होगा, और इसमें क्या करना पड़ेगा कि सैद्धांतिक स्थिति लेने के बाद भी भारत को अपनी बात पर कायम रहना होगा। कौन सी बात? कि समान प्लस लेकिन प्रेफरेंशियल, समान लेकिन विभेदीकृत, जो ऐतिहासिक रूप से जो समस्याएँ, जैसे अगर आप देखा जाए, अभी देखेंगे उसको कि देखा जाए कि जो कार्बन उत्सर्जन के लिए जिम्मेदार देश हैं तो उसमें से अगर देखा जाए तो पैंसठ प्रतिशत यही विकसित देश हैं जो ग्लोबल नॉर्थ की बात करते हैं, और पंद्रह सालों में चीन ने भी काफी कुछ कर दिया है, जबकि भारत का ऐतिहासिक रूप से अभी जो टोटल ग्लोबल ग्रीन हाउस उत्सर्जन में देखा जाए तो चार प्रतिशत योगदान है, जबकि दुनिया की अट्ठारह प्रतिशत आबादी भारत में रहती है। और प्रति व्यक्ति ग्रीन हाउस उत्सर्जन के रूप में देखा जाए तो जो वैश्विक औसत है उसका आधा ही भारत जो है उसमें भारत में उत्सर्जन होता है। इसलिए भारत को अपनी जो इसमें सुझाव दिया जा सकता है, आप दे सकते हैं कि भारत को अपनी कड़ाई से अपने वही जो क्लाइमेट जस्टिस वाला उसका है कि न्याय और समानता जो क्लाइमेट कूटनीतिक है उस पर बने रखने की जरूरत है, और किसी भी तरह की दबाव के बीच में आने की जरूरत नहीं है। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं। अगला जो है एक पॉजिटिव न्यूज आई है, ये परसों ही आ गई थी लेकिन कल जो है ज़्यादा इसको आया है क्योंकि शिखर सम्मेलन था, इसमें ये बातें कही गई है कि जो है कॉन्फ्रेंस ऑन पार्टी 28 में जो है एक डैमेज एंड लॉस, हानि और क्षति, लॉस एंड डैमेज या डैमेज एंड लॉस फंड का गठन किया गया है और ये चर्चा में कहीं ना कहीं आ गया है। तो हम इसमें समझने की कोशिश करेंगे कि ये चर्चा में क्यों है, क्योंकि यहाँ पे क्लाइमेट 28 में इसको लाया गया है। जहाँ तक ये बात है कि ये निधि जो है इसको शर्म अल शेख में जब कॉप 27 हुआ था पिछले साल, तभी ये उसकी घोषणा कर दी गई थी और उस कॉप 27 का एकमात्र कुछ सहाय सकारात्मक पहलू था जिसमें हमने जैसे आपको पढ़ाया भी था और बहुत सारे विशेषज्ञों द्वारा भी ये माना जाना था कि इस पे सहमति बन सकती है और वो पहली सहमति इसी पर ही बनी है कि एक जो है इस तरह का फंड बनाया गया है जिसमें कहीं ना कहीं जो यूएई है उसने 100 मिलियन डॉलर का, बिलियन नहीं मिलियन डॉलर का सहयोग दिया है, अमेरिका ने 17 दिया है, 275 का ईयू दिया है, ऐसे करके टोटल 475 या इस तरह के मिलियन डॉलर का है। और इसे इनिशियली शुरू में विश्व बैंक के तहत जो है ये कार्य करेगा। और इसका काम होगा कि जो जलवायु परिवर्तन के लिए जो पीड़ित देश हैं, जो जिनका जिसके लिए प्रभाव पड़ रहा है, उसको इससे मदद मिल जाए। तो आइए चलिए देखते हैं इस चीज़ को चर्चा में क्यों है, क्योंकि का दुबई के कॉप 28 जलवायु शिखर सम्मेलन में उद्घाटन दिवस पर यानी 30 तारीख को ही कमजोर देशों को जलवायु परिवर्तन के प्रभाव से निपटने में मदद करने के लिए एक हानि और क्षति कोष आधिकारिक तौर पर लॉन्च किया गया था। इसकी प्रारंभिक फंडिंग जो है 475 मिलियन डॉलर की रहने का अनुमान है। अभी अनुमान है क्योंकि इसमें जो संयुक्त अरब अमीरात है उसने 100 अरब डॉलर, 100 मिलियन डॉलर दिया है, यूरोपीय संघ 275 मिलियन डॉलर दिया है, अमेरिका साढ़े सत्रह मिलियन डॉलर दिया है। देखिए इनकी वो देख लीजिए दोहरापन, साढ़े सत्रह मिलियन डॉलर अमेरिका दिया है और युद्ध के लिए कई बिलियन डॉलर जो है इजराइल को भी उपलब्ध करा देता है और जो है यूक्रेन को भी उपलब्ध करा देता है, क्योंकि उस युद्ध के जरिए जो साजो सामान जाएगा वो एक तो उसका कूटनीतिक, दूसरा जो उसका साजो सामान युद्ध का जाएगा उससे वहाँ की युद्ध वाली जो रक्षा कंपनियाँ हैं वो फायदेमंद होंगी। ठीक है, तो कहीं ना कहीं बता रहे हैं कि ये, ये दिखता है विकसित देशों का। जापान ने 10 मिलियन डॉलर दिया है, यानी कुल मिला के ये इतना 775 यानी 1 बिलियन डॉलर का भी फंड नहीं है। और इस हानि और क्षति निधि की घोषणा पहली बार पिछले साल मिस्र के शर्म अल शेख में कॉप 27 के दौरान किया गया था, यानी एक साल पहले घोषणा की गई थी और एक साल बाद इसकी स्थापना की गई है। और अभी ये भी तय नहीं है कि इसमें क्या होगा, लेकिन फिर भी हानि और क्षति निधि क्या है अगर इसको समझें तो ये हानि और क्षति निधि जलवायु परिवर्तन के व्यापक प्रभावों का सामना करने वाले देशों के बचाव और पुनर्वास को सुनिश्चित करने के लिए एक वैश्विक वित्तीय पैकेज है।
यानी जलवायु संकट का जो सामना कर रहे हैं कमजोर और विकासशील देश, जिनकी जलवायु परिवर्तन में कोई भूमिका भी नहीं है, उनके मदद के लिए, उनके राहत के लिए, उनके बचाव और पुनर्वास के लिए एक वित्तीय, वैश्विक वित्तीय पैकेज की गठन किया गया है। यह इस मुआवजे के रूप में आप इसको समझ सकते हैं जो अमीर राष्ट्र, अमीर राष्ट्र कौन है? जिनके औद्योगिक विकास के कारण ग्लोबल वार्मिंग हुई है, और उन गरीब देशों को इससे ये मुआवजा किसके द्वारा दिया जाएगा? अमीर अमीर राष्ट्रों द्वारा दिया जाएगा जिनके कारण ग्लोबल वार्मिंग हुई है और पृथ्वी पर संकट आया है। और किसको दिया जाएगा? उन गरीब देशों को भुगतान करना होगा जिनका कार्बन फुटप्रिंट कम है, यानी ज्यादातर विकासशील और अल्पविकसित देश, और बढ़ते समुद्र के स्तर, बाढ़, विनाशकारी सूखा, तीव्र चक्रवात आदि का खामियाजा भुगत रहे हैं। यानी ये एक मुआवजा है, एक, एक तरह से ऐसा फंड है जो विकसित देशों द्वारा जलवायु परिवर्तन का, गंभीर जलवायु परिवर्तन की चुनौतियों का सामना करने वाले कमजोर और विकासशील देशों को दिया जाएगा। ठीक है, हालाँकि नुकसान और क्षति का आकलन क्या हो इसको लेकर ही अभी समझौता, मतलब ये है कि अब क्षति निधि बन गई तो उसकी परिभाषा क्या है, तो इसको लेकर ही अभी कोई बहुत ज़्यादा क्लियर कट नहीं है, क्योंकि जो internet intergovernmental panel on climate change की 2022 की रिपोर्ट के लेखक थे एडम थॉम, एडल थॉमस, उनका कहना है नुकसान और क्षति का अलग-अलग समूहों के लिए अलग-अलग मतलब है और संयुक्त राष्ट्र के जलवायु परिवर्तन के ढांचे यूएनएफसीसी के भीतर इसकी परिभाषा पर कोई सहमति अभी नहीं है। यानी यह फंड तो बन गया है लेकिन नुकसान और क्षति किसे माना जाएगा इसको लेकर अभी कोई सहमति या स्पष्ट परिभाषा नहीं है। जैसे अभी कुछ दिन पहले पढ़ा था कि जलवायु वित्त को लेकर यह परिभाषा अभी सहमत नहीं है, उसी तरह से क्षति और डैमेज क्या है इसको लेकर भी परिभाषा अभी स्थापित नहीं है। ये लोग चाह रहे हैं कि वो अस्पष्ट ही बना रहे। ठीक है, औद्योगिकरण के कारण कितना नुकसान हुआ है तो उसमें देखिए कि 1850 से अब तक जो आया है उसमें जो अमेरिका, ब्रिटेन और सब हैं ये 50% के लिए, और अगर उसमें रूस और जापान, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया को भी जोड़ दिया जाए तो ये संख्या 65% के साथ हो जाती है। जहां तक भारत का संबंध है, भारत केवल 4% ऐसा ऐतिहासिक रूप से उत्सर्जन के लिए जिम्मेदार है और चीन जो है वो हर साल 30% के आसपास वैश्विक उत्सर्जन के लिए जिम्मेदार हो जाता है। और अगर वैश्विक उत्सर्जन के लिए जिम्मेदार ग्रीन हाउस गैसों की बात करें तो उसमें carbon dioxide, methane, nitrous oxide, जलवाष्प आदि है। और उसमें सबसे ज़्यादा जो प्रभाव दिखाया जाता है, लेकिन देखिए क्षमता आधारित तो मीथेन का है, लेकिन जो सब संख्या के आधार पर जो सबसे ज़्यादा दिखता है वो चुनौतीपूर्ण है, वो है कार्बन डाइऑक्साइड का। हालाँकि जलवाष्प का भी बहुत है लेकिन वो तो नेचुरल है, जो मैन मेड है उसमें कार्बन डाइऑक्साइड सबसे ज़्यादा चिंताजनक है और इसी को कम करने पर ज़्यादा बल दिया जा रहा है।
दुनिया को कितना हानि और क्षति झेलना पड़ रहा है, अब इसको लेकर अभी कह रहे हैं ना कि इसको लेकर कोई बहुत ज़्यादा वो चीज़ें नहीं है, लेकिन फिर भी अनुमानता है कि काफ़ी इसका नुकसान उठाना पड़ रहा है। देखिए इसमें कहा गया है, रिपोर्ट है कि पिछले 20 वर्षों में 55 जो सबसे लीस्ट कमजोर देशों को जलवायु संकट के कारण संयुक्त रूप से 525 अरब डॉलर का नुकसान हुआ है। 20 वर्षों में जो 55 सबसे कमजोर देश हैं उनको जलवायु संकट के कारण 525 अरब डॉलर का नुकसान हुआ है और यह संख्या 2030 तक प्रतिवर्ष 580 अरब डॉलर तक पहुंचने का अनुमान है। यानी ये आगे जो है अब और बढ़ता जाएगा और ये बढ़ के 580 अरब डॉलर प्रतिवर्ष हो जाएगा, ठीक है। और इसके इसके अनुसार मिल क्या रहा है, जो मिल रहा है आप कहिए कि जैसे इसमें जो समस्या है वो ये है कि इसका भी असमान वितरण हो रहा है। नुकसान किसको? विकासशील और कमजोर देशों को, और उसमें भी जो सब जैसे विकासशील देश हैं, भारत है या श्रीलंका है या बांग्लादेश है, तो उसमें भी <coughs> सबसे ज्यादा नुकसान किसको उठाना पड़ेगा? जो उसमें भी कमजोर वर्ग हैं, जो कमजोर वर्ग रहते हैं, जो महिलाएं हैं, जो बच्चे हैं या जो कमजोर वर्ग हैं, उनको इसका खामियाजा उठाना पड़ता है। यह फंड कैसे संचालित होगा? देखिए ये अभी इस फंड के बारे में जैसे जब परिभाषा ही नहीं है, लेकिन इस फंड का संचालन प्राइम शुरू में जो है विश्व बैंक के पास, विश्व बैंक इसका जो है मैनेजमेंट करेगा। हालांकि विकासशील देश इसको लेकर थोड़ा सा अनिच्छुक थे या हैं, थे ही, अब चूंकि तैयार हो गए हैं, क्योंकि उनको उनको उनका मानना है कि जो विश्व बैंक है यह कहीं ना कहीं जो विकसित देश हैं या जो अमीर देश हैं उनके ही हितों की बात करता रहा है, और इसमें कोई बुराई भी, उसमें कोई चुन, कह सकते हो कि इसमें कोई शक की बात नहीं है। जो हमारी बहुराष्ट्रीय बहु राष्ट्रीय संस्थाएं हैं वो कहीं ना कहीं विकसित देशों, खासतौर से विकास बैंक, विश्व बैंक और अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, वो कहीं ना कहीं जो है अमीर देशों का या ग्लोबल नॉर्थ का के तरफ वो उनका झुकाव रहा है। ऐसे में इनके द्वारा ये कहा गया कि नहीं, इस तरह की संस्था नहीं होगी, लेकिन अभी कोई विकल्प नहीं होने के कारण इन देशों द्वारा अंततः जो है इस व्यवस्था को स्वीकार कर लिया गया है। ठीक है, तो अभी इस, इतना ही आज के लिए है। आ, बाकी जब जैसे जो और चीज़ें आती रहेंगी उसको हम देखेंगे। इजराइल वाली जो चीज़ें हैं उनको उनको हम जो है पहले ही बता चुके हैं, उनतीस नवंबर को ही बताए थे जब इजराइल सॉरी फ़लस्तीन के लिए सॉलिडिटी डे था। काफ़ी दिन हो चुका है, उस पर एक हम डिटेल की ये जो इजराइल हमास युद्ध है ये जो है कहाँ जाने वाला है, तो कल उस पर आपको उस पर डिस्कस करेंगे और साथ में देखते हैं जो न्यूज़ रहेगी। ठीक है, चलिए नमस्कार।